Hello friends, myself drsunil tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं crooked nose rhinoplasty, deviated nose rhinoplasty. क्या है deviated nose राइनोप्लास्टी? पर दोस्तों, वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले दिए गई बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आ, दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे क्या है क्रुक्ड नोज और डेविएटेड नोज, यूजुअली जो हम बोलते हैं। आ, दोस्तों, डेविएटेड नोज दैट मीन्स हमारा जो नोज का जो ऊपर का जो पार्ट है वो बेसिकली क्या है कि एक साइड में जो है वो मिड लाइन में नहीं होके और एक तरफ जो है वो डेविएटेड होता है, उसको डेविएटेड नोज बोला जाता है। दूसरा है crooked nose rhinoplasty. Crooked nose rhinoplasty में दोस्तों हमारा नाक का जो ऊपर का डोरसम का पार्ट है वो कर्व्ड होता है, आइदर द सी शेप और एस शेप, उसमें जो कर्व होता है उसको crooked nose rhinoplasty. So this is the basic difference between the crooked nose and deviated nose rhinoplasty. Basically crooked nose वो मिड लाइन में नहीं होकर डेविएटेड होता है, और जो बेसिकली जो डेविएटेड नोज होता है वो उसका डोरसम स्ट्रेट होता है, बट वो मिड लाइन में नहीं होता। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ हम बात करते हैं क्या है क्रुक्ड नोज। दोस्तों, जब क्रुक्ड नोज या जो डेविएटेड नोज है उसकी वजह से हमारा नाक का जो है अंदर का फ्रेमवर्क जो है वो डेविएटेड होता है, वो जो है विकृत होता है। उस विकृति के कारण हमें नोज से फंक्शनल ब्लॉकेज होता है, हमें नोज से क्या है ब्रीदिंग नहीं होती, हमारा नेजल ब्लॉकेज रहता है। एंड बहुत बार क्या होता है कि नोज़ का जो एक छोटा पोर्शन या जो पार्ट जो है वो सेप्टम का टेढ़ा मेढ़ा होता है, उसके कारण बेसिकली क्या है नोज़ से ब्लीडिंग होती है, नाक से जो है वो बहुत बार जो है वो एक तरफ ब्रीदिंग नहीं होता। दूसरा दोस्तों, उसमें जो है नोज़ का जो है ऊपर का कॉस्मेटिक जो है लुकिंग में भी जो है नोज़ जो है हमारे को ऑकवर्ड लगता है, वो अपना जो चेहरे के सेंटर में नहीं लगता। सो, ये कॉस्मेटिक एंड फंक्शनल दोनों डिफॉर्मिटी क्रुक्ड नोज राइनोप्लास्टी में बेसिकली हमारे बॉडी पे इफेक्ट होता है। अब अगर हम इसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं, सो दोस्तों सर्जरी से पहले एक नोज का एक सीटी स्कैन करा के ये देखा जाता है कि हमारे नोज़ में जो डेविएटेड जो है अंदर का फ्रेमवर्क की जो विकृति है वो कितना है, कितनी एक्सटेंट में है, और कहीं कोई साइनस में तो कोई उसके कारण कोई फ्लूइड या ब्लड तो कहीं इकट्ठा नहीं है। सो, उसके बाद सीटी स्कैन में हमें डिसाइड किया जाता है कि हमारा गोल बनाया जाता है कि हमें फंक्शनल और कॉस्मेटिक दोनों तरीके से इसको ठीक करना है। उसके बाद इसके जो ठीक करने का तरीका है वो सेप्टो राइनोप्लास्टी एक सर्जरी होती है। उस सर्जरी के माध्यम से जो नाक का जो इनर फ्रेमवर्क है नाक का जो अंदर का जो पूरा का पूरा जो है बोनी वॉल्ट है, कार्टिलेज है, उसको सबको स्ट्रेट किया जाता है एंड उसका जो गोल है, उसका उद्देश्य है, we just get a blockage free nose, यानी हमारा जो नोज है वो रेस्ट ऑफ लाइफ में जो है वो नोज क्या है बिल्कुल ब्लॉकेज नहीं हो, हमें ताउम्र जो है वो आराम से जो है ब्रीदिंग हो। सेकंड, जो बाहर का डेविएशन है, बाहर का जो क्रुकडनेस थी या बाहर का जो डेविएशन था या जो भी हमारी विकृति थी उसको बेसिकली करेक्ट किया जाता है। अमूमन दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो करीब करीब तीन से चार घंटे का ये सर्जरी होती है। सर्जरी के बाद में जो है एक दिन पेशेंट को एडमिट रखा जाता है एंड सर्जरी के बाद में नोज़ के ऊपर एक छोटा प्लास्टर लगाया जाता है, वो प्लास्टर कमिंग टेन डेज हटाया जाता है एंड टेन डेज बाद जब हम प्लास्टर हटाते हैं तो नोबडी कैन रिकॉग्नाइज कि कहाँ से हमने क्या किया हुआ है। हमें बाहर से जो है उसमें निशान या बाहर से कोई सूचर वगैरह ऐसा पता नहीं लगता। अमूमन लोगों को ये टेंशन रहती है कि नोज़ के बाहर से जो निशान आ जाएगा या, या उसके अंदर जो है स्कार बन जाएगा। सो, अगर उसको जो हम नोज़ को यहाँ से ओपन करते हैं, उसको मेटिकुलस टेक्निक से बंद किया गया है तो यूजुअली ऐसा स्कार या इतना निशान हमें विजिबल नहीं होता। बात करते हैं पोस्ट ऑपरेटिव के है, रूटीन सभी कुछ काम हम कर सकते हैं। कुछ चीज़ें हैं जैसे स्मोकिंग है, हैवी वेट लिफ्टिंग है, अल्कोहल है, ये करीब एक महीने तक पेशेंट को अवॉइड करना होता है। Rest he can do, treadmill कर सकता है, वॉक कर सकता है, बाकी सारी चीज़ें सब वो नॉर्मल कर सकता है। सो, दोस्तों ये है क्रुक्ड नोज राइनोप्लास्टी या डिवीएटेड नोज राइनोप्लास्टी, जिसके माध्यम से जो है हम हमारे नोज को बेटर शेप में और जो हमारा नोज का जो फंक्शनली ब्लॉकेज है उसको करेक्ट कर सकते हैं। सो, दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग है क्या है, what is the reason of the crooked nose और डेविएटेड नोज। बहुत बार पेशेंट दोस्तों ओपीडी में आता है, उसका ये सवाल होता है कि मेरा जो नोज है ये इसका क्या कारण है। मोस्ट uh, कॉमन जो रीज़न है दोस्तों क्रुक्ड नोज और डेविएटेड नोज का रीज़न है ट्रॉमा। वो ट्रॉमा रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट भी हो सकता है, मीन वाइल वाइल प्लेइंग भी हो सकता है। बहुत बार क्या है बचपन में क्रिकेट बॉल इंजरी होती है, बच्चा जो है पलंग से गिर जाता है, इन सब के कारण जो नोज़ पे जो इंजरी होती है वो ट्रॉमा एक कॉमन कारण होता है। इसके अलावा दोस्तों सेकंड जो है वो बहुत बार क्या है डेवलपमेंटली भी होता है, यानी कोई ट्रॉमा की हिस्ट्री नहीं होती, इसके बावजूद भी जो है अंदर वाला जो सेप्टम है और जो हमारा बोनी सेप्टम है वो इतना डेविएटेड होता है कि वो पूरे जो एंटायर नोज को है डेविएटेड और वो वन साइड में जो है वो टिल्टेड कर देता है। सो, ये सेकंड जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंटल है। थर्ड दोस्तों कंजेनाइटल भी है, जन्मजात। बहुत बार क्या होता है कि कुछ पेशेंट्स को जो है क्लेफ्ट लिप होता है, क्लेफ्ट पैलेट होता है, उसको उसके तालू में डिफेक्ट होता है, उसके होठ में डिफेक्ट होता है, तो साइमल्टेनियस उस टाइम पे भी उसके साथ में भी जो है नाक का जो डेविएशन होता है जिससे क्रुक्ड नोज बोलते हैं।
आ, दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि कोई हिस्ट्री नहीं होती पेशेंट्स की, ट्रॉमा की भी नहीं होती, डेवलपमेंटल भी नहीं होती। बहुत बार क्या है कि डिलीवरी के दौरान भी जो है नोज़ प्रेस हो जाता है, उसके कारण भी जो है वो नोज़ के अंदर क्रुक्ड नोज़। सो ये कॉमन रीज़न है दोस्तों क्रुक्ड नोज और deviated nose deformity. So I think this information regarding the crooked nose uh, or the deviated nose is useful for you, and you can share this information to your family, friends and colleagues just to create regarding the nose problems. And आपका कोई questions है, आपकी कोई query है, आप मेरे कमेंट बॉक्स पे पुटअप कर सकते हैं। Definitely I reply it, and for more information you can log in my JaipurDoorbeen Hospital dot com website. Thank you.